आज मुझे बेहत खुशी है अलविदाई पार्टी पर मुझे लब खुशाई करने का मौका दिया गया है तो पहले में थैंक्स करना चाहती हूँ नाइन क्लास को जो इतनी अच्छी पार्टी आरेंज की है आज मुझे बेहत खुशी है और इसके साथ दुख भी है दुख इसलिए है कि अपनी कुछ साल जो मेट्रिक लास के साथ गुजारें टीचर्स के साथ गुजारें इनसे बहुत दूर चले जाएंगे खुशी इसलिए है कि आज हम अपने जिन्दगे के नए सफ़े पर फिर निकलेंगे नए सफ़े की तरफ गामजन होंगे काम्याबी हासिल करेंगे और मेरी यही दूआ है हम इसी तरफ काम्याबी की तरफ गामजन रहें घड़ी ये अलविदा की है बिचरना लाजमी ठहरा फिजाए दोस्ता को अब बदलना लाजमी ठहरा हमें ऐसे बिचरना है कि गोया कल भी मिलना है लगा कर हाजरी चुपके निकलना लाजमी ठहरा किसी रस्ते पे मिल जाएं किसी मन्जिल पे मिल जाएं बशरते जिन्दगी एदोस बिचरना लाजमी ठहरा यही लम्हा दिलों पर बारहा पहले भी गुजरा है मगर वक्ते जुदाई दिल मचलना लाजमी ठहरा कही जजबात में जाजब खुदा हाफिज न कह देना तकाज़ा है यह मजलिस का समभलना लाजमी ठहरा वो मासूमित वो अपना पन हमें अपनी स्कूल से मिले हैं वो शायद ही किसी कॉलेच और यूनिवर्स्टी में मिल पाएंगे आये थे हम सब यहां रोते हुए और जाएंगे भी असर यहां उसे रोते हुए माबाप का हाथ छोड़ कर इस बात से अंजान के वहां भी हमारा कोई हाथ थामेगा हमें संभालेगा हमें पढ़ाएगा हमें तालीम से आरास्ता करेगा गेली मिटी से थे हम हमारी टीचर्स ने जिस दोस्ती के नाम पर इतना फुदकते हैं वो भी तो उन्हों नहीं कहना सिखाए था फ्रेंड्स याद है आज भी वो स्कूल का पहला दिन जब ये कहना सीखा था कि फ्रेंड्स कटी बटी मारना पीटना बहुत याद आएगा लड़ना जगड़ना वो लंच ब्रेक में सब का टिफन चकना बहुत याद आएगा ये सारी बातें हमारी लाइफ के टिफन बॉक्स में डिजर्ट का का काम करेंगी आज फेरवल के दिन हम अपने सब फ्रेंड्स को ये कह रहे होंगे कि I will miss you यार लेकिन वही पर बाकी कुछ लोग हैं जिनने हम बें तहाँ याद करेंगे बहुत मिस करेंगे और वो है हमारे सब असातजा जिन्होंने हमें मेयाई कमेंदी क्लास से लेकर गेट आउट फ्रम दी क्लास तक सिखाया वो हर नमहा मेरे जहन में आज भी आता है तो ऐसा ही लगता है जैसे अब इकल की ही बात है लेकिन हमें नहीं पता हम जिन्दगी का एक सफर तैक कर चुके होते है और अब हमें आगे बढ़ना है आज वो वक्त आ गया जब हमें उन सब से बिछर जाना है दूर हो जाना है पिछले साल तक हम अपने सीनियर्स को फेरवल दे रहे थे उनके लिए गाने चुन रहे थे तैयारियां कर रहे थे तो उन पर भी ऐसा कुछ वक्त गुज़रा कि वो भी कुछ अपसेट थे तो आज हमें भी पता चल रहे है कि हाज हम कितना अपसेट हैं वो भी ऐसे ही कि बस उनके लिए गाने चुन रहे थे हमें क्या पता था कि वक्त हम पर भी आएगा, इतनी तेजी से वक्त उसरा है, कि समझ नहीं आ रहा है कि किन लफजों में कहूं किसी ने सच कहा है, कि इंसान को इस चीज का इसास तभी होता है जब वक्त उस पर आता है So we can't explain in our words आज और आगे बर जाएंगे हम, आज और आगे बर जाएंगे हम पर ना जाने क्यों ऐसा लग रहा है कि दिल में कुछ तूट सा रहा है शायद सब को यही घम है या फिर सब को यही खौफ है कि इस भीड बरी दुनिया में नजाने यारों से मिलन होगा कब यारों ये कहना चाहूंगी मैं तुम सब से कि तुम लोगों की याद बड़ी आएगी जब कौने में पड़ी स्कूल की उन किताबों को देखूंगी तुम लोगों की याद से मेरी आँखे तो भराएंगी मगर साथ में की गई शेतानिया बहुत याद आएंगी बैक बेंच पे बैटकर तो बहुत ज़्यादा हरकते की हमने मगर जो फ्रंट बेंच पे बैटकर शेतानिया की वो भी एक अलगी लेवल की थी आज सब के चहरे पर मुस्कुराहट है लेकिन अंदर दिल में कुछ तूट सा रहा है ये वो एहसास है जो के हम एक्स्प्लेइन नहीं कर सकते यारों से बिचर जाने का स्कूल लाइफ को अलविदा कहने का नई शुरुआत का डर और असाथ जागों पीचे छोड़ जाने का डर है वो यारों से पैसे चीन कर उनी के पैसों से चीजें खाना कैंटीन पे उनको मारना और उनसे बहुत ज्यादा बाते करना लेक्चर के दोरान भी टीचर की अपसेंस में उनसे बात करना बहुत याद आएगा जब कॉरिडॉर के हॉल में हाथ में हाथ डाल कर हम लोग चला करते थे और एक दूसरे से रेस लगाया करते थे अगर दोस्तों में से कोई गेटा तो उस पे तो खूब हसते थे मगर जब खुद गेटे थे तो किसी को हसने भी ना देते थे वो याद आएगा हम सबका एक साथ बिर्यानी खाना सीडियों पर खड़े होकर सर्दी की दूप सेखते हुए आंटी के पकोड़े और पेटीज वगारा खाना वो याद आएगा इमामजादी से पेसे लेकर आंटी की चीज खाना और नफीसा को हर बार ये कहना के यार कैंटीन से चीज खिला दो याद आएगा मिस शुमाला का हमें बहुत मुश्किल मैट्स के सम्जाना और इस तरीके से समझाना के हमें आंसर्स तक याद हो जाते याद आएगा मिस बीना से हमेशा टेस्ट ना लेने की अपील करना याद आएगा मिस सिद्रा का इतने मुश्किल चैप्टर्स जो के हमें लगता था हमें कभी याद भी ना होंगे लेकिन वो हमें इस तरीके से याद कराई थी जैसे हमने ABC बच्पन में याद की मिस हम वादा करते हैं हम कभी नहीं भूलेंगे और मिस सारे लेक्टर्स अच्छे से याद हैं और आपका प्रेजेंटेशन में अप्रिशियेट करना भी बहुत याद आएगा मिस शुमाईला और मिस सदव से तो दिल का ही कनेक्शन था लेकिन हम मिस नूर को भी नहीं भूल सकते जुनों ने हमें बायो जिसा मुश्किल सब्जेक्ट इतने प्यार से और इतने अराम से समझाया कि हमारे लिए वो भूलना इंपॉसिबल हो गया आज जो बिछ्वे हम फिरना जाने होगा मिलन कब दुबारा यारो एकिलतजा है तुमसे कि जब हो मिलन दुबारा तो यू मत कहना कि मैंने तो नहीं पहचाना तुमें इससे पहले कि हो जाएं बेवफा हम सब क्यों ना ए दोस्ट बिछड जाएं अब हम तू भी हीरे से बन गया पत्थर तू भी हीरे से बन गया पत्थर हम भी कल ना जाने क्या से क्या हो जाएंगे उमीद है कि कदम कदम पर रोशनी मिलेगी तुमको हर कदम पर काम्याबी और कामरानी मिलेगी बस दुबारा वही कहूंगी कि भूल मत जाना और इन कीमती पलों को हमेशा अपने जिंदगी में संभाल के रखना क्योंके शायद अब हमें तुबारा मस्टी करने का मौका ना मिले क्योंके अब हम बड़े हो चुके हैं प्रैक्टिकल लाइफ में आने वाले हो All the best All the best यारो तालिया बजा दो All the best